आज में आपको मिट्टि काईदम पाऊडर बनना चोंव 좋다 थे जो एक तरों यहां हो कितन स्दसलीन जारे ठ साइट है और उसको ऐसा पाऊडर मेंना जोगा है उसा और देक्ते जाने कैसे बने गाई उसके ये से करम लिए चेठाबiksi इससे मैं अपनी साही मिट्टी को एड़न फस्क्रास कर लोगा और इसको वाली को भी लेगा ठीक है यह रहा मेरे इतना बड़ा पथर अवाज आलिए आपके टाइट है तो पहले टाइट है ना तो पहले तो मैंने पहले मैंने इसका यह पार्ट यह से इसको टोड़ा मैं बह अब इसके अंदर में यह थोड़ी से मिला लेटा हूँ ठीक है अब देखते रहना कि अच्छी मुट्टी बनके ट्यार हो लेकिए इसका पुरीपुल करल चेंज हो जाएगा ऐसे सॉफ्ट हो जाईगी है देखना आपकी अजिए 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 लेकिन अजिए अजिएू था कुम ब हुआ जिए मझा पिस कि प्सका अटिए। है अब अब नहीं है अब अब लेकर नंब है अब लिए को डिक्रेश बाद निया आपको डिख लेगे कितने साले हैं यह इसको अपने पास लेड़े लो हम अगैं अब इसको क्या करना है अब अलिए लेन लेना है और फिर हमको इसको आई से लखना है और भी अब पुरें डम लगा कि आप देखें वह कितना फान्स नाउल निजाए सfen I नाई को च्छाना है नाई इसको कुछ किया है हमने बस इसको ऐसे टेल टेक क्याफिल जैसे कि यह मैं आपको दिखाता हूँ भी यह यह देखें आज इस तरिके का हुझा है ठीक है तरिके ऐसे तरिकी का हो जाए तो बसको पर और मिट्टी नाई तो आपको देखना कि अच्छी बड़ेगीं आप इसे कलते जाना फिर एसे इसको लेखते जाना उसको पर डालते जाना इसे मैं इसको इज़ादे खटा कर लखाए और आप देखना खुट देखने और इढल जो मिट्टी आने इसको इढल कर लो है ठीक है यह यह देखा हूँ इसको पर मैंने पूरा जोर लगा लखा है इसको सही करने में अब अब देखने हैं कितना फाइन पाउडर भनेगा इसका इसको पूरा डूं लगाके करना है अब इसको जितने भी मोटे मोटे पत्थल है सब गाया बुझाए यह आप देखते जाओ अब इसके बोला है अब हम इसको पर इसको ऐसे देखो ऐसे यह दो इसको पाउडर बन गया ना ऐसे सब का पाउडर बन जाए दो फाइन वाला और अगर इस मिट्टी के ने पहले से कुछ धागे वागे किसी चीज के भी जो जो होगे ना हो जैसे कि मेरे स्वारी मट्टी के अंडर भी नेबु के भी दार्टी के नोगे नहीं तो आप इसको छान सकते हो लेकिन मैं चानूगा नहीं मैं आपको दिखाता हूँ कि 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 अच्छे से और कि जल्दी 10 मिल से जाधा नहीं लग सकते आड़ गंटे से जाधा न इसको अब देखो आप इसको और फाइन बना देगी है जो ठोड़ी से सूखी मुच्टी एकड़ पर पानी में बिलाया था क्योंकि इस तेंदर से निकालने के लिए पानी राया था मैंने तक जाके निकली थी बहुत मुश्किल से अब वापे सम करेंगे इसको मैं पूर इ पैठी जाओगा अब देखो आप इस वारे कांपो बहुत जल्दी जल्दी करना है और इसके निए बहुत पैक्टिस चहीं होती है जहां जहां पर भी स्किप ठीटे जा रहे हैं तो हमाँ से आप इसको कर लें हाट गंड़े हैं लेकिन मिट्षी बहुत अच्छी बहुत गया है हं स्किप नहीं करूँगा मैं अच्छे से दिखा हुगा फर आप बनाऊ बोलोगी आपूस्टे हुए आप्सक्पक झैब जयाक्शmarket डेटी कि इतना फाइन पाउदर बंगे एए अधिन फाइन पाउडर देखा आपने इतना फाइन पाउडर बना ए इतना फाइन आप अगगर आप इसको बना बटर वाप एक बटर राय करके ज़रूर देखना है यह देखो हुआ है हमको इसको कल्टे कल्टे अभी साथ मिंट हुए है यह देखो अब साथ मिंट के अंदर इसका ऐसा आगया है अब इसको इसके पठ्थर बचाएंगे तो इसको इसे हाटों से कर लेगा आपको बहुत अच्छी फिलिंग आएगी हुआ है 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 तो हमारी तोड़ी सी घिरी बिटी ठीक है होगी यह तो इसका टो हो गया काम इसका काम तो हो गया अब देखो अब मैं आपको यह तोड़ी सी घिली तेम मैं आपको ऐसे सूखी मिट्टी बनाएं करिका लाएं पानी की अब इसका पानी डालते काकि इसका अथड़ने फिरे वला है लेकिंग इंडिया अच्छी लगती क्योंकि एक्टम सूखी होती है कर लाएगा ठीक है मैं आपको डोनों टाइप की मिट्टी बनाकर सिखाता हूं यह तो अब आप देखना इसको देखो आप यह तो बिल्कुर पठ्था की तलब बन गया और हम इसको इसको इनम फाइन पाउडर में संवाल्ट करेंगे अब कि इसको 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 इतनी टाइट मिट्टी मत्त में आपको क्या बटाओं आपको देखो अवास सुनके आपको पटा लगला हो अगा देखो आप कितनी जादा ताइट है आपको खुट पटा लगया अब तो कि इतनी टाइट है तो इसको करना कितना मुस्क्रेट हो हम इसको पर टोड़ेगे अब जाके इसको टू पार्ट हुए है आप इसको देखिए तो बोड़ा होट जाड़ा डिफीकर्ट है कि बहुत जादा इसको करना को असान काम है नहीं कि आपको बटा के देखाना उसके फर एसको ठीट हो दाएगा तो हम इसको अश्यक्राइट है इतली टाइट है कि मतब तूटती भी लिए जैसके को यह उसको गोल्ड को आपको इस लोहे को तोड़ लिए इसको तो बहुत जाड़ा महनट का काम है इसको करने में लग सकता है आपको ताइम बता रहा हूं इसको करने में लग गया और जो यह वाली जल्डी हो गई थी मेरी इसको तलते जाला हूं तो वह द दख वाप टग में ऐसे बड़े बड़े पट्ठे बच वह तो दूटते ने इस ने टाइट है लेकिन यह इसका एंदा फाइन पाउडर लगांगे देख आप देख आप देख आप देख आप देख आपे देख वाव अगर आप इनको छोगे ना तो आपको बिल्कुल भी अच्छी पाउडर मना के देखोगे तो आपको बहुत अच्छी फिरिंग आएगी जैसे कि इसका मैं भी एक्टम चौक ग्याटर की ऐसी मुट्टी के इतना फाइन पाउडर लेकिन मैंने इसको कील कर दिखाया ध्यार लगने इसको तोड़ते वह आपके हाट में लग जाए बहुत जड़े डिफिकल्टिस को हम जल्दी जल्दी करते हैं इस वाले काम को एपना धिले धिले माल हो गए तो तूटे भी नहीं है अब हम पादी से इसका चक्ड़ा बेरेन स्टार्ट के नाज़गा तो कितने मोटा मोटा पठ्थ है इसका में रिमानस के अंदर मटा वान मन से पानी राष्ण से इतनी टाइट होगी देखा अब आप देखने इसका कितना फाइन पाउडर बनने वाला भी आप देखोंगा आप देखाऊ इसका हम बनाएगे यह फाइन पाउडर और आप सब भी यह पे यह मैं भी यह पे यूँ और आप देखना कि कैसे हम इसका फाइन पाउडर बनाते हैं ऐसे तो यह पुली कुल पर ने टूप कि लमको इसको जही सब्सक्राइब ना पड़ेगा मैं से थोड़े से पानी मुला रहा हूं अब यह मत करना कि मैं तो पूरे करने पानी मुला दिया आपको मैं पहले दिखा दूँ देखो जी आप पर मैं आपको अच्छे से मिक्स कर लूँ अब भर कर देखो अभी यह वैसी ही है देखो प्ट्रे में इसको पूरी जोर से माना अब भी ऐसा ही है अब भी इमिट्टी ऐसी ही आप यह पर सोच में की पानी डाल डियां में मैंने पास हरका साइड आ रहा था हां अब हम इसको फाइन पाउडर में कनवर्ट करेंगे तो फाइन पाउडर फाइन पाउडर एक डब फाइन पाउडर और इस पेंदर में अपना होगा फोल अब लॉक्त इसमें मैंने आलू की हुगाया है मैं अपने जित्ते पी अपने लिए पॉड्य हुगाता हूँ उनकी मैं मिट्टी ऐसी ही ट्यार करता हूँ और मिट्टी के अंडर स्टोर नहीं होने चाहिए सबसे बड़ी बात है स्टोर ने एक बिजिए होना चाहिए अब भी आप देख दिलाना यह वारी मिट्टी से भी सूखी बनेगी हाँ अब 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 और यह अब अब और इसका एक नब फाइन पाउडर बने आप खुड एक ना इसका पाउडर बनते जाना है और बहुत अच्छे से बनना है मसल्स के एक्सरसाइज हो जाती हाटों की इस थोड़ी इस काम को तो छोटे बच्चे करी नहीं सकते सेवन यह से पहले के बच्चे नहीं कर सकते इस काम को बहुत जाड़ा एनरजी चाहिए इस काम के लिए इसको कैसे करूं मैं कि अब देखते जाओ जितनी जाड़ा सूखी मिट्टी बन लिए अब रखो वाव मिट्टी कि अच्छी बनते जा रही है पहले कैसी थी और अब ऐसा लग रहा है जैसे कोई अब दम चल्मकल्चनी से को आयो मिट्टी एग ड्रूप नहीं कि आज जिसके आज आज है अज हम आज-दम आज करीछी टो मिट्टे उट्टी यह वैसे लग लिया और पैर फाप्सक्राइज्द फूकर्टे गण्ड़ी लग्ड़ी ठीश्च है जी-जी-जी-जी- इसको हम पूराच्छे से करना है आप देखना अब आप देखो आप जवाली से भी फाइन है हम आपको इसको फाइन बनाकर दिखा तब यह पूरी ट्यार नहीं अब इसके अधर पठ्ठे बच्चे होए है लेकिन वैसे यह पूली ठीक होगी अब तो पहले से बहुत जाए हम इसको फाइन बनाना है आप जाए तो यहीं पर इसको काई द्रम को लोग सकते हैं डिफिकल्ट तो यह भी है इसलिए टाइड पठ्ठर है इसके अब आप टोड़ी से फास्ट स्पीड कर देख अब आप फास्ट स्पीड में जाड़ा अच्छे से होता है और कोने कोने में चीते भी बड़े बड़े पठ्ठर आले उनको अपने पास लें कि ऐसा आप ऐसा कलते जाएं और इसकी अच्छे मिट्टी बनेगी इसके अंदर पॉड़े बहुत अच्छे गोलों करेंगी कि देवानी मिट्टी हम लाए थे घर की मिट्टी है लेकिन बहुत ज़रे टाइट हो गई थी हमने पानी डाल रहे हैं इतनी टाइट मैं आपको दिखाए चुका हूं मैं इसको जिसकी कोई बहुत बढ़ा पठ्ठल हो अब आप सबनों चौक जाएगे कि ऐसे मिट्टी को बिना अच्छाने इतना पाइन पाउडल कैसे बना और मैं इसको बिलकुल भी इसकिप नहीं किया मुझे सेवन्टी मिनट्स हो चुकी है नहीं एट्टीन हो गया वह एट्टीन मिन्ट केंदर मैंने यह थोड़ी सी कि इसको एक बार घर पर बना करें ना कम से कब इसको फिफ्टी मिनिट्स लगे है इसको बनने में यह जाड़ा डिफिकल्ट पहरे बारे मिट्टी कैसे थी है है अब हम इसको थोड़ा सब कर देते हैं अब इतने इतने पट्था बचा यह और जे एक है बागी सब कंदल देखो आप देखो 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 मेहनेट लगती है मेहनेट का काम है मगल हो जाता है काम आज गंटे टक्का ये वीडियो बन सकते है बीटो 90 मिनट्स का ही है इसको पूरा अच्छे सब्सक्राइब कर लेगी वाओ इतनी थंडी टाज की वारी होगी है एक पानी डालने के बाद कितना कम पानी डाला था हमने बस हलका साथ बूले तो बैसे भी जरुबट नहीं थी आप चाहब तो सब्सक्राइब कर लेका है और ऐसी अच्छी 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 आजी है इसको करके बस हो गया यह देखो आप में आपको टिखाओ यह देखो आप यह ही है वह मिट्टी जो अभी इतनी टाइप थी यह हमने इसको चाना भी नहीं है चाना तक नहीं हमें यह देखो आप हमची अच्छी अच्छी आप यह देखो आप इसको नहीं नहीं ठीक है चलो बई रेट होगी हमारी मिट्टी टाया इतनी अच्छी मुट्टी बनी है और अब आप यह मत कहना कि मैंने स्किप कर लिया वीडियो इसकिप तो मैंने बिल्कुल भी नहीं किया अब आप नौक सोचते हैं कि देखो यह दूर से मिट्टी लिया इस ताइट मुट्टी का पाउडल कैसे बन सकता है है हम उसको अब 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 जोट हमारी तीजी मुट्टी है ना ठीक है जोड़े हमारी बंगी है और अब हमें जो बनाई थी गिलिट आज की वारी है ठीक है इसको देखाओ यह तो इससे भी अच्छा इसको तो वह आया है कि इसको फिस्टाइड में कर दो अब अब कर दो अब आज और दें हमाने थोड़ी से घीरी है यह मिटिस केल में थोड़ा से जाटा पांगा ने तो मैंने आप लोगों के साम ने में इसकंडा मैंने बिल्कुल पांदी नहीं ब्लाया एक भूलाया होएगा कि आप इसको हाट कंदर लोगे और इसको टाइट डबाओगे तब आप देखोए कि यह से पठ्थर बनकों जैसे हम इसके मीचे कि लाएगे कितने असानी से यह देखो कि अधाये लिए बिल्कुल फाइन पाउडर बन चुका है यह और जो मैंने आपके सामने बनाई उसका बिल्कुल फाइन पाउडर बन लिया कि यह कि अधिया है कि अधियो फूचय इसके अंधर यह सीड वाल मिट्टी थे जो सीड थे ना स्केंडर वो सीड बिचाने फागे नेमो के सीड थे ना जो उनका भी सकने कद्डू कश हो गया व अधिया यह यह पाउल नेमो आ तुड़ने थी नीपो आ तो यह आ रही थी नहीं इसके अनकोई भी सीड निथे रिटाप सूखी और रिटाइड मट्टी थे किया को आव्य कि प्टूली यह अजी मट्टी मंगी अब मैं इसके साथ मस्टी करते है यह हमारी मिट्टी है कि अच्छी मिट्टी बनी है अच्छी आप एच्छी डिए में इसके सेवाइब कर दोड़ां अब कर दो siamo किकोड़ा आप अच्छी कोड़ा इसकी इसके समय आपढ़ाै हम इसके अंदर ये फूर अक्लोक अगर शीड दा लेगे तो कितनी अच्छे से होगेगा ये मैं आपको क्या बटाऊं जो मैंने आलू गाया है आलू उसकी मिट्टी में ऐसी ही ट्यान की है मैं मत्तब अपने जिक्ति में पॉर्ड मताँ ना उनकी मिट्टी में असी ट्यार करता हूँ अभी है तंटी सिक्सेक्ट का तंटी सिस मिनट्स का ओगया है वीडियो अमने संदर पर हाट लगोगा जय करो वीडियो अमने समय का अमने संदर उत मिंट्टी सिसी मिनट्स निस का बड़ागा है, वीड़ागान Лग्या ट्रोइबागाः पर भ्रापवस्टी सिस्टैं आपके बाई मैंने बनाया है अपने हैंड का जैसे टिखाऊ मैं आपको लोको एक सेकिना स्किप करके टिखाऊ आपको तो किना है इमने में बन्ती समनाया में लहाँ हैंड के बाई आपके बाई